कक्षा 9 के mp board के सभी विद्यार्थी लो जी आ गया आपका एकदम ओरिजिनल पेपर जो 3 अप्रैल का एकदम असली पूरी गारंटी के साथ है, ठीक है। ये अब जो बच्चे इसको फर्जी पेपर समझ के जाएंगे बाद में बहुत पछताएंगे। चलिए तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करेंगे। देखिए मैंने टिक मार्क भी कर लिए बहुत सारे ताकि आपको कम समय में पूरी चीजें मिल जाए। पूरा सॉल्यूशन दूंगा। तापमान का एसआई मात्रक क्या है? केल्विन है। सोडियम, सोडियम का रासायनिक प्रतीक एन है। अमोनियम सल्फेट का सूत्र क्या है? यहाँ पर द ऑप्शन राइट रहेगा। एसआई पद्धति में भार का मात्रक न्यूटन। सोडियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है 2 8 1, ठीक है। चमगादड़, चमगादड़ द्वारा उत्पन्न तरंग, तरंग होती है पराध्वनि, ठीक है। निम्नलिखित में से किस परमाणु में न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता? ठीक है, हाइड्रोजन इसका जाएगा। और ध्वनि तरंगे होती है तो ये होती है यांत्रिक तरंगे। चलिए चलिए इसके बाद में यहाँ से बढ़िया से स्क्रीनशॉट लीजिए आप तो, ठीक है। आप मेहनत करिएगा, पूरा सॉल्यूशन दूंगा 1 से लेकर 22 प्रश्नों तक का, ठीक है, घबराइएगा मत। चलिए इसके बाद में अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। कोशिकाओं के चारों ओर कोशिका झिल्ली पाई जाती है। क्या पाई जाती है? कोशिका झिल्ली। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कोशिका झिल्ली। सोडियम का जो परमाणु क्रमांक है वो सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना है? 11 है। श्रव्य तरंगों की जो परास होती है वो होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक, ठीक है। आयतन मापने का जो साधारण मात्रक है वो क्या है? ठीक है, ये है लीटर। वायु में विद्यमान जल वाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। क्या कहा जाता है? आर्द्रता। पदार्थ जो है, ठीक है, पदार्थ तीन अवस्थाओं में पाया जाता है, सभी को जानते हैं, ठीक है। और शुद्ध पदार्थ तत्व या यौगिक हो सकते हैं। चलिए इसके बाद में ये हो गया इतना तो। चलिए स्क्रीनशॉट लिया है, लिया ले लीजिए, ठीक है। यहाँ से देखिए फिलिंग द ब्लैंक्स है, हमारे इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे बढ़िया से भर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ से देखिए भर दिया इतना हो गया। चलिए तरल संयोजी ऊतक, तरल संयोजी ऊतक का जाएगा आपका, यहाँ पर देखिएगा रक्त। त्वरण का मात्रक, देखिए त्वरण का जो मात्रक है वो आपका रहेगा, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा आपका द्रव्यमान इंटू त्वरण। अब देखिए क्वेश्चन नंबर जो 3 है इसमें सही जोड़ी है आपकी। पहला है तरल संयोजी ऊतक, तो इसका जाएगा रक्त। दूसरा है त्वरण का मात्रक, देखिए त्वरण का मात्रक जाएगा मीटर सेकेंड और यहाँ पर ऋण 2 आएगा, ठीक है। ऊर्जा, तीसरा जो है आपका है ऊर्जा, तो ऊर्जा का आ जाएगा अदिश राशि, तो ये तीसरा हो गया है। पत्तियों से भोजन का संवहन, तो ये हो जाएगा फ्लोएम। अणुओं का एक मोल, आणविक द्रव्यमान, ठीक है। तो यहाँ पर ये पांचवा है, ठीक है, ये पांच हो गया आपका। आवोगाद्रो संख्या ये हो गया, और सोडियम का आप सब जानते हैं एन है इसका संकेत है, और बल का जो है वो हो जाएगा तो द्रव्यमान इंटू त्वरण। तो यहाँ से, ठीक है, ये आपको कंप्लीट कर लेना है। चलिए इसी तरह यहाँ पर देख लीजिएगा, ठीक है, ये आपका आठवां है ये, ठीक है, और यहाँ पर ये जो तीसरा है इसमें आ जाएगा आपका एम एस ऋण दो, ठीक है, ये एम एस ऋण दो। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा यहाँ से बढ़िया से। दो आविले आविले द्रवों को किस तकनीक के द्वारा पृथक्करण पृथक किया जाता है? तो पृथककारी कीप द्वारा, ठीक है, तो पृथककारी कीप द्वारा। दाब का जो एसआई मात्रक है वो क्या है? दाब का एसआई मात्रक है न्यूटन मीटर इनवर्स, ठीक है। किसी वस्तु का जड़त्व किस पर निर्भर करता है? उसके द्रव्यमान पर निर्भर करता है। किस पर करेगा? उसके द्रव्यमान पर। संवेग का मात्रक किलोग्राम मीटर सेकेंड इनवर्स। तरल संयोजी ऊतक का एक उदाहरण देना है तो वो हो गया मंदन। पत्तियों से भोजन का संवहन करने वाले ऊतक का नाम फ्लोएम। किसी वस्तु समान वेग से गतिमान है तो उसका त्वरण क्या होगा? शून्य होगा। चलिए हो गया इतना। इसके बाद में ये एक वाक्य में उत्तर हमारे इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भर लेंगे। यहाँ से थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, ये देखिए, ठीक है, अच्छी मेहनत करनी है आपको, ठीक है। यहाँ से देखिएगा, पूरा सॉल्यूशन दूंगा, घबराइएगा मत, ठीक है। यहाँ पर देखिए, ये पहले पेपर देखिए, इसका बाद में इसका पूरा सॉल्यूशन तैयार देखिए। गलनांक को परिभाषित करना है, तो ये रहा गलनांक को परिभाषित, ठीक है। चलिए तो पहले पेपर बता देता हूँ। गलनांक क्वथनांक में अंतर है, संतृप्त विलयन के उदाहरण से समझाना है, शुद्ध पदार्थ को उदाहरण से। तो हमारे जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे ये भी बढ़िया से स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर आठ है, ये नौ हो गया। इसके बाद में ये क्वेश्चन नंबर दस है, ये क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बारह, ठीक है। ये जड़त्व से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन नंबर तेरह हो गया है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, द्रव्यमान एवं भार में दो अंतर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह, पादप एवं जंतु कोशिका में कोई तीन अंतर, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली घर क्यों कहते हैं, ये क्वेश्चन नंबर सत्रह, ये क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, ठीक है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर बीस, यहाँ से देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर इक्कीस, ये बाईस, ठीक है, और अंतिम, सॉरी बाईस प्रश्न ही है टोटल। चलिए तो अभी ये क्वेश्चन नंबर आपका जो पाँच से क्वेश्चन शुरू है उसका मैं पूरा सॉल्यूशन आपको दे देता हूँ। बढ़िया से स्क्रीनशॉट के माध्यम से आप कंप्लीट करिएगा। यहाँ से देखिए, पहला है आपका गलनांक को परिभाषित कीजिए, बढ़िया से स्क्रीनशॉट लीजिएगा। गलनांक और क्वथनांक को में अंतर है, सिंपल सिंपल से लिखे, ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं लिखा, देख लीजिए आप। संतृप्त विलयन को उदाहरण सहित व्याख्या करनी है, ये संतृप्त विलयन हो गया है। ये शुद्ध पदार्थ की परिभाषा, उपधातु का नाम, ये इसका अथवा है, भौतिक परिवर्तन के उदाहरण, रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण, समस्थानिक की उदाहरण सहित व्याख्या, ये समभारिक की, ये नौ क्वेश्चन नंबर नौ नाइन, ठीक है, हो गया। क्लोरीन के दो समस्थानिकों का सूत्र बताने हैं। ये क्वेश्चन नंबर टेन आपका। अच्छी मेहनत करिए, केवल और केवल आपके लिए यहाँ पर मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। ये आपका साइंस का पेपर है जो 3 अप्रैल के दिन आपको ऑल एमपी में देखने को मिलेगा। यहाँ पर देख लीजिएगा, ये क्वेश्चन नंबर इलेवन है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इलेवन का अथवा नहीं किया कुछ बच्चों ने, कोई दिक्कत नहीं। ट्वेल्व वाला देख लीजिएगा, ये अथवा सहित सारे क्वेश्चन उपलब्ध करा रहा हूँ, आप मेहनत कर लीजिएगा अच्छी बस, ठीक है। इसके बाद में ये आपको घबराना नहीं है, आपका जो गणित का पेपर रहेगा, ठीक है, छः अप्रैल के दिन उसकी भी तैयारी कराऊंगा, पूरी मेहनत, ठीक है, मेरी तरफ से कोई कसर नहीं रहेगी आपको, बस केवल आपको मेहनत करनी है बस। तो टेंथ में एक रुपया किसी को देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, सब कुछ उपलब्ध कराऊंगा एकदम फ्री। यहाँ पर देखिए, इसके बाद ये क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह है, हो गया। ये मुक्त पतन क्या है, ये क्वेश्चन नंबर सोलह है, ये इसका अथवा है, ये यहाँ से पॉइंट इसके, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट लो तो ठीक है। पादप एवं जंतु कोशिका में कोई तीन अंतर बताने हैं, हो गया। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली घर क्यों कहा जाता है? ऊर्जा संरक्षण का नियम उदाहरण सहित समझाइए।